बड़े बुजुर्गों के ये बावन नियम ज़िंदगी में हमेशा काम आएंगे। घर से चूहों को भगाना चाहते हैं तो कमरों के हर कोने कोने में कपूर रख दें। अक्सर रसोई में काम करने पर हाथ जल जाए तो जैतून का तेल लगाने से आराम मिलता है। बालों की लंबाई बढ़ाने के लिए नारियल के तेल में आंवला पाउडर मिलाकर बालों की जड़ में मसाज करने से बालों की लंबाई दोगुनी तेज़ी से बढ़ती है। दिन के वक्त पानी ना इस्तेमाल करने से होंठ काले पड़ जाते हैं। अगर आपको थकावट महसूस होने लगे तो थोड़ा सा गुड़ खा लें, ये आपकी energy को बढ़ाएगा। रात और दोपहर के खाने के बाद एक कली लहसुन की खा लो, वज़न तेज़ी से कम हो जाएगा। एक सांस में कभी भी पानी नहीं पीना चाहिए, इससे सीने में दर्द पैदा हो सकता है। अगर आप अपना वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो आलू उबाल कर खाएं। हाथ पांव काले रंग के हों तो ऊँटनी का दूध लगाओ, हाथ पैर सफ़ेद हो जाएंगे। अगर पेट की कोई भी बीमारी हो तो घर में मसूर की दाल ज़्यादा खाया करें। ज़्यादा नहाने वाले इंसान को बालों के गिरने की प्रॉब्लम हो जाती है। सुबह के समय भीगे हुए चने खाने से वज़न तेज़ी से बढ़ता है, साथ ही मसल्स भी मजबूत होते हैं। अदरक वाला पानी पीने से बदन में जमा हुआ खून हरकत करने लगता है। लहसुन की कली कटी हुई हो या साबुत, इन्हें फ्रिज में नहीं रखा जाना चाहिए। लहसुन नरम होकर अंकुरित होने लगता है, इसका स्वाद कम हो जाता है और जो लहसुन का लाभकारी गुण होता है वह ख़त्म होने लगता है। फ्रिज में ब्रेड को रखने से बचना चाहिए। खुले में सामान्य तापमान में रखने पर ब्रेड अधिक समय तक चल जाते हैं, लेकिन फ्रिज में इसके जल्दी ख़राब होने का खतरा रहता है। जो रोज़ाना सुबह के वक्त एक टमाटर खा लेता है उसके बाल कभी सफ़ेद नहीं होते। आधे सिर के दर्द में अंगूर का जूस ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करो, दर्द कम हो जाएगा। एक चुटकी दालचीनी का उपयोग दिन भर के किसी भी टाइम करने पर शरीर निरोगी रहेगा। स्त्रियों के मासिक धर्म की खराबी में पुदीने की पत्ती की चाय बनाकर पीने से लाभ मिलता है। बुखार कम नहीं हो रहा हो तो फ़ौरन चावल का उबला हुआ पानी पी लो, फ़ायदा होगा। जो ज़्यादा चलता है उसे दिल की बीमारी नहीं होती। दांतों से नाखून ना काटें, इससे नज़र कमज़ोर होती है।
जंक फ़ूड खाने से कम उम्र में ही diabetes होने का खतरा बढ़ जाता है। अगर केला खाते समय आपको कब्ज की प्रॉब्लम होती है तो केला खाते समय उस पर थोड़ा सा काला नमक डालकर खाएँ, इससे कब्ज की समस्या नहीं होगी। जब छींक आने लगे तो सिर को झुका लो, याददाश्त अच्छी हो जाएगी। जिन औरतों की त्वचा रूखी और शुष्क होती है, उन्हें नाशपाती का सेवन करना चाहिए। ज़्यादा चीनी वाली चाय पीने वाले लोग जल्दी ही मोटापे का शिकार हो जाते हैं। जब भी चाय पिएँ, उसमें चीनी कम डालें। रोज़ गुड़ खाने से चेहरे पर आए हुए काले दाने और पिंपल्स दूर होने लगते हैं। ज़्यादा कफ होने पर केला और सहतूत खाना फ़ायदेमंद होता है। लंबे समय तक लगातार झुककर टीवी देखने से रीढ़ की हड्डी और गर्दन से जुड़ी समस्याएँ हो सकती हैं। ज़्यादा चाय का सेवन करने से दांतों के एनिमल पर बहुत बुरा असर पड़ता है। कच्ची मूली खाने से दिमाग तेज होता है। रात को अंधेरे में सोने से डिप्रेशन का खतरा कम रहता है। अमरूद खाने से सुस्ती और डिप्रेशन कम होता है। रोज़ाना सुबह उठते ही कंघी करने से आपके बाल मजबूत होते हैं। रात को नाभि में तेल डालकर सोने से दिमाग तेज़ी से काम करता है और इससे स्वास्थ्य भी ठीक रहता है। फैटी लीवर के मरीजों को दूध नहीं पीना चाहिए। रोज़ कुछ समय तक नाखून रगड़ने से ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होता है और इससे बाल झड़ना बंद हो जाते हैं। आम का सेवन करने के बाद कभी भी हरी मिर्च का सेवन नहीं करना चाहिए। ज़्यादा चावल खाने से diabetes की समस्या उत्पन्न हो जाती है। दही के ऊपर वाला पानी लीवर को साफ करता है। दिन में एक गिलास दही के ऊपर वाला पानी ज़रूर पिएं। कोई भी खट्टी चीज़ खाने के बाद पानी पीने से पेट में सूजन आ सकती है, इसलिए कोई भी खट्टी चीज़ खाने के बाद पानी पीने से बचना चाहिए। सुबह उठते ही मोबाइल यूज़ करने से सिर दर्द की समस्या होती है। अंडे में नींबू का रस मिलाकर बालों में लगाने से बाल काले और सिल्की बनते हैं। जो लोग खाना तेज़ी से खाते हैं, उनको दिल की बीमारी हो सकती है। खाना जल्दी हजम नहीं होता और यह मोटापे का कारण भी बन सकता है। खाना हमेशा आराम से चबा चबा कर खाना चाहिए। टमाटर का सूप पीने से वज़न कम होता है और वह आँखें और त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है।
रात की बची हुई रोटी में फाइबर अधिक मात्रा में होता है। बासी रोटी को दूध के साथ खाने से अपच, गैस, एसिडिटी व पेट की कई बीमारियों से भी राहत मिलती है। बार बार पेशाब जाने की बीमारी में भुने हुए चने का सेवन करना चाहिए, जिससे इस समस्या से निजात पा सकेंगे। शाम के स्नैक्स में मखाना खाने से आपके शरीर में कब्ज और लंबे समय तक बैठने के कारण होने वाली पेट की बीमारियों को कम करने में मदद करता है और यह energy बूस्टर भी होता है। खाने में रोज़ाना दही का सेवन ज़रूर करें, इससे यूरिन इन्फेक्शन नहीं होता है। उबले हुए चावलों को फ्रिज में रखकर कई दिनों तक इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इससे शरीर में मैदा खराब होने के साथ साथ कई अन्य बीमारियां भी हो सकती हैं, इसलिए फ्रिज में रखे हुए चावलों को ज़्यादा दिनों तक उपयोग नहीं करना चाहिए। अपनी डाइट में पुदीने वाली चटनी ज़रूर शामिल करें, इसके इस्तेमाल से थकावट महसूस नहीं होती। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ व मंगलमय हो।